This is divya shukla and welcome to target with ankita. Friends, आज की इस वीडियो में हम हिस्ट्री का lesson plan बनाना सीखेंगे, जिसका प्रकरण होगा इतिहास जानने के स्रोत। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए बिना किसी देर के इस वीडियो को शुरू करते हैं। पाठ योजना का निर्माण करते समय सबसे पहले आपको पाठ योजना संख्या लिखना होगा, उसके बाद में छात्राध्यापिका का नाम लिखना होगा, उसके बाद संस्थान का नाम लिखना होगा और उसके बाद में विद्यालय का नाम लिखना होगा। यहाँ पर उस विद्यालय का नाम लिखा जाएगा जिस विद्यालय में आप टीचिंग के लिए जाएंगे। इसके बाद आपको छः कॉलम बनाने होंगे: दिनांक, कक्षा, विषय, उपविषय, कालांश, अवधि। दिनांक में आप डेट डालिएगा, क्लास में सिक्स, विषय में सामाजिक विज्ञान, उपविषय में इतिहास, कालांश में बेल डालिएगा, तीसरी चौथी पांचवी जो भी बेल होगी, अवधि में चालीस मिनट और प्रकरण में डालिएगा इतिहास जानने के स्रोत। इसके बाद आपको सामान्य उद्देश्य लिखना होगा, जिसमें नंबर एक, बच्चों में इतिहास विषय के प्रति रुचि जागरूक करना। नंबर दो, बच्चों की मानसिक शक्ति का विकास करना। नंबर तीन, बच्चों को मानव समाज के विकास से अवगत कराना। नंबर चार, बच्चों में वैज्ञानिक एवं ऐतिहासिक दृष्टिकोण विकसित करना। नंबर पाँच, बच्चों की बौद्धिक क्षमता का विकास करना। नंबर छः, उनमें ऐतिहासिक प्रमाणों के प्रति जागरूकता लाना। नंबर सात, जिससे वे उन प्रमाणों की जांच कर सके। नंबर आठ, उन्हें अतीत इतिहास से अवगत कराना। सामान्य उद्देश्य के बाद विशिष्ट उद्देश्य हेडिंग डालना है और इसमें सबसे पहले ज्ञानात्मक उद्देश्य लिखना है, जिसमें नंबर एक, बच्चे इतिहास जानने प्रमुख स्रोतों की जानकारी प्राप्त करेंगे। नंबर दो, बच्चे इतिहास जानने के प्रति उत्सुक होंगे। उसके बाद बोधात्मक उद्देश्य में नंबर एक लिखना है, बच्चे इतिहास के कालक्रम की जानकारी प्राप्त करेंगे। नंबर दो, बच्चे इतिहास से अवगत होंगे। इसके बाद हेडिंग डालना है क्रियात्मक उद्देश्य। नंबर एक, बच्चे ब्राह्मी लिपि की जानकारी प्राप्त करेंगे। नंबर दो, बच्चे इतिहास के साक्ष्यों प्रमाणों की जांच करेंगे। उसके बाद शिक्षण विधि में लिखना है प्रश्नोत्तर विधि, स्पष्टीकरण विधि। सहायक सामग्री में पुरातात्विक अभिलेख, सिक्के, स्तूप आदि का चित्र तथा अन्य कक्षा उपयोगी उपकरण। इसके बाद हेडिंग डालेंगे पूर्व ज्ञान। बच्चे अपने दादा दादी, नाना नानी से अपने पूर्वजों के बारे में पूछ चुके हैं। उसके बाद हेडिंग डालेंगे प्रस्तावना प्रश्न। इसमें तीन कॉलम बनाएंगे, पहला क्रम संख्या, दूसरा छात्राध्यापिका कथन, तीसरा छात्र कथन। नंबर एक, पृथ्वी पर सबसे जागरूक प्राणी कौन है? मनुष्य। नंबर दो, मनुष्य अपने पूर्वजों की जानकारी कैसे प्राप्त करता है? अपने दादा दादी, नाना नानी से। नंबर तीन, दादा दादी से पूछकर कितने पीढ़ियों की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं? दो तीन पीढ़ियों की।
नंबर चार, दो तीन पीढ़ियों से अधिक की जानकारी क्यों नहीं प्राप्त हो सकती? छात्र कथन में लिखेंगे, क्योंकि लिखित साक्ष्य नहीं है। नंबर पाँच, प्राचीन समय की जो घटनाएँ लिखित हैं उसे क्या कहा जाता है? छात्र कथन में लिखेंगे, छात्र संभावित उत्तर देंगे अथवा मौन। इसके बाद हेडिंग डालेंगे उद्देश्य कथन। बच्चों, आज हम इतिहास जानने के स्रोत के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। इसके बाद में हमें प्रस्तुतिकरण हेडिंग डालना होगा और इसमें कुल हमें चार कॉलम बनाने होंगे। पहला शिक्षण बिंदु, दूसरा छात्राध्यापिका कथन, तीसरा छात्र क्रिया, चौथा श्यामपट्ट कार्य। शिक्षण बिंदु में लिखा है इतिहास क्या है। छात्राध्यापिका कथन में लिखेंगे प्रश्न, परिवार के पूर्वजों की पुरानी बातें हमें किससे मालूम होती है? छात्र क्रिया में दादा दादी नाना नानी से। प्रश्न, इतिहास क्या है? छात्र क्रिया मौन। स्पष्टीकरण, इतिहास बीते हुए समय और उस समय के लोगों को समझने और जानने का एक साधन है। इसके बाद में शिक्षण बिंदु में लिखेंगे अतीत के भाग। छात्राध्यापिका कथन में लिखेंगे प्रश्न, अतीत का क्या अभिप्राय है? छात्र क्रिया, जो बीत गया है। प्रश्न, अतीत को कितने भागों में बांटा गया है? छात्र क्रिया में लिखेंगे छात्र मौन हो जाएंगे। स्पष्टीकरण में लिखेंगे अतीत को मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है। नंबर एक, पूर्व ऐतिहासिक काल। नंबर दो, आद्य ऐतिहासिक काल। नंबर तीन, ऐतिहासिक काल। पूर्व ऐतिहासिक काल वह समय जिसके लिए कोई लिखित सामग्री उपलब्ध नहीं है। आद्य ऐतिहासिक काल वह समय जिससे संबंधित लिखित साक्ष्य तो हैं किंतु उन्हें पढ़ा नहीं जा सकता है। ऐतिहासिक काल जिस काल या समय के विषय में लिखित सामग्री से जानकारी मिलती है एवं उसे पढ़ा भी जा सकता हो। पुरातत्व। प्रश्न, पुरातत्व किसे कहते हैं? छात्र कथन में लिखेंगे संभावित उत्तर। स्पष्टीकरण डालेंगे हेडिंग लिखेंगे प्राचीन काल में मानव द्वारा प्रयोग में लाई वस्तुओं, निर्मित मंदिरों एवं इमारतों आदि के अवशेषों का अध्ययन पुरातत्व कहलाता है। छात्र कथन में छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। उसके बाद शिक्षण बिंदु में लिखेंगे प्राचीन लेखन सामग्री। छात्राध्यापिका कथन में लिखेंगे प्रश्न, प्राचीन काल में लेखन के लिए किस सामग्री का प्रयोग होता था? उसके बाद में हेडिंग डालेंगे स्पष्टीकरण। प्राचीन काल में मानव ने जब लिखना शुरू किया तब उसे कागज का ज्ञान नहीं था। वह निम्न चीज़ों का उपयोग लेखन के लिए करता था। नंबर एक, ताड़पत्र, ताड़ के पेड़ के चौड़े पत्ते। भोजपत्र, भोज नामक पेड़ की छाल।
ताम्रपत्र, तांबे के पत्ते एवं चपटे टुकड़े। नंबर चार, स्तंभ लेख, पत्थर के स्तंभों पर लिखे लेख पत्र। इसके बाद शिक्षण बिंदु में लिखेंगे इतिहास जानने के स्रोत। छात्राध्यापिका कथन में लिखेंगे इतिहास जानने के प्रमुख स्रोत बताएं। छात्र कथन में लिखेंगे मौन। उसके बाद स्पष्टीकरण हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे इतिहास जानने के प्रमुख स्रोत निम्न हैं। नंबर एक, पुरातात्विक स्रोत, जिसमें अभिलेख, सिक्के एवं मोहरे, धौलावीरा, सारनाथ स्तूप। छात्र कथन में लिखेंगे छात्र महत्वपूर्ण बिंदुओं को नोट करेंगे। उसके बाद में नंबर दो, साहित्यिक स्रोत, इसमें पहला है धार्मिक साहित्य, दूसरा धर्मोत्तर साहित्य, तीसरा विदेशी यात्रियों के वृत्तांत। इसके बाद हेडिंग डालेंगे बोध प्रश्न। नंबर एक, प्राचीन काल के मानव किस किस पर अपना अभिलेख लिखते थे और क्यों? नंबर दो, सिक्के और मुहरे इतिहास जानने के किस स्रोत के अंतर्गत आते हैं? उसके बाद है मूल्यांकन प्रश्न। नंबर एक, धौलावीरा कहाँ स्थित है? नंबर दो, अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? उसके बाद गृह कार्य में लिखेंगे पुरातात्विक स्रोतों के बारे में विस्तार से पढ़ें। फ्रेंड्स, हमारा यहाँ पर एक लेसन प्लान कंप्लीट होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा। इस वीडियो से संबंधित कोई भी सुझाव या सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। इसी तरह की और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। इसके पहले की वीडियो को देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है, वहां से जाकर उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।